घनी और लंबी आई हमारे आंखों की खूबसूरती में चार चांद लगा देती हैं। हर कोई चाहता है कि उसकी लंबी घनी पलकें हों, जिससे कि उसको फेक आई लगाने की ज़रूरत ना पड़े और पलकें दिखें नेचुरल तरीके से बहुत ही खूबसूरत। तो आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी ही रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। इसका इस्तेमाल करने के बाद में आपके लेसेस घने होने लगेंगे, लंबे होने लगेंगे, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा मैजिकल इफेक्टिव रेमेडी है। ये आपकी लेसेस को 100% ग्रो करेगी और उनको घना बनाएगी। तो आइए देख लेते हैं कि इस रेमेडी को हम कैसे बना के तैयार करेंगे। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो इसके लिए हमको सबसे पहली चीज़ जो कि लेनी होगी वो है वैसलीन। आप यहाँ पे किसी भी ब्रांड की वैसलीन का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि पेट्रोलियम जेली। हम यहाँ पे पंद्रह दिन के लिए इस क्रीम को बना के तैयार कर रहे हैं। तो पंद्रह दिन के लिए अगर आप बना रहे हैं तो इसके लिए आपको एक चम्मच भर के वैसलीन ले लेनी होगी। पंद्रह दिन के लिए एक चम्मच वैसलीन काफ़ी होती है, क्योंकि आई तो हमारे छोटे होते हैं और उन पर बहुत ज़्यादा हमें क्रीम लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। इसके बाद में मैंने ये एक पैन लिया है और इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसको गैस पे गर्म करने के लिए रख दिया है। अब जो हमने वैसलीन जो कि बाउल में ली थी उसको इस पानी के अंदर रख देंगे। जब पानी हल्का गर्म हो जाएगा उसी समय वैसलीन को इसके अंदर रख देंगे, जिससे कि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। वैसलीन गर्म पानी में रखते ही वैसलीन तुरंत पिघल जाती है। अब इसके अंदर हमें कुछ चीज़ों को और ऐड करना होगा। जिस तो सबसे पहली चीज़ जो कि मैं यहाँ पे लेने जा रही हूँ वो है लौंग, यानी कि क्लोव। आपको यहाँ पे तीन से चार लौंग ले लेनी होंगी और उसको इस वैसलीन के अंदर डाल देना होगा। गर्म हो चुकी वैसलीन के अंदर लौंग जाने से इसकी जो क्वालिटी होंगी लौंग की वो इस वैसलीन के अंदर आ जाएंगी और लौंग की जो क्वालिटी इस वैसलीन के अंदर आएंगी वो हमारे आई को तेज़ी से ग्रो करने में मदद करेंगी, साथ ही साथ आई को थिक भी बनाएंगी। आपको यहाँ पे लगभग पाँच मिनट के लिए वैसलीन के अंदर लौंग को अच्छे से गर्म करना होगा। जब पाँच मिनट हो जाए तो उसके बाद में आपको गैस ऑफ कर देनी होगी और इसको अलग किसी बाउल में निकाल लेना होगा। आपको इसमें से लौंग निकाल के अलग कर देनी होगी और बाकी की वैसलीन आपको किसी और बाउल में ट्रांसफ़र कर लेनी होगी। जैसे जैसे वैसलीन ठंडी होगी वैसे फिर से थिक होने लगेगी। तो चलिए आप इसके अंदर हम कुछ चीज़ों को और ऐड कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर ऐड करने जा रही हूँ वो है एलोवेरा जेल।
तो मैं यहाँ पे आधे से आधा चम्मच एलोवेरा जेल ले रही हूँ। हम यहाँ पे कम ही एलोवेरा जेल का यूज करेंगे क्योंकि हमने एक चम्मच वैसलीन का ही यूज किया है।
तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेना है और उसको इस वैसलीन के अंदर अच्छे से डाल के मिक्स कर लेना है। आप यहाँ पे मार्केट वाला एलोवेरा जेल का ही इस्तेमाल करिए, प्लांट वाला एलोवेरा जेल नहीं लीजिए क्योंकि वो मिक्सिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम करेगा।
इसके बाद में जो अगली चीज़ मैं इसके अंदर ऐड करूँगी वो है कैस्टर ऑयल, यानी कि अरंडी का तेल। कैस्टर ऑयल हम इसके अंदर ज़रूर ऐड करेंगे क्योंकि इस ऑयल का इस्तेमाल करने से हमारे लेसेस बहुत तेज़ी से ग्रो करेंगे और थिक भी बनेंगे। तो आपको थोड़ा सा ही इसके अंदर कैस्टर ऑयल ऐड करना होगा और इन सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स करना होगा। लगभग दो से तीन मिनट के लिए सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स करना होगा, जिससे कि ये एक क्रीमी टेक्सचर ले ले, क्रीम जैसी टेक्सचर में आ जाए, यानी कि वाइट हो जाएगा इसको मिक्स करते करते, और ये बहुत ही अच्छी बढ़िया सी क्रीम हमारी बनके तैयार हो जाएगी।
तो इस तरह से ये हमारी आई लैशेस क्रीम बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब आपको इसे स्टोर करके किसी कंटेनर में रख लेना होगा, एयर टाइट कंटेनर में। अगर आपके पास में कोई खाली मस्कारा का कंटेनर है तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अंदर ब्रश भी होता है और इसको आप बहुत ही आसानी से अपने लेसेस पे लगा सकते हैं। अगर आपके पास में खाली मस्कारा का ब्रश नहीं है तो आप इसकी जगह पे ईयरबड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ईयरबड के ऊपर आपको थोड़ी सी क्रीम ले लेनी होगी और उसको अपने लेसेस पे अच्छे से लगाना होगा। लेसेस की जड़ों पे और लेसेस पे अच्छे से इसे अप्लाई कर लेना होगा। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आपको नहीं लेना है, बस थोड़ा सा ही अप्लाई करना है। और उसको आप सोने से पहले रात में लगा के सोइए और सुबह अपने लेसेस को धो लीजिए। ये तरीका बहुत ही तेज़ी से आपकी लेसेस को ग्रो करेगा और लेसेस को बहुत ज़्यादा थिक भी बनाएगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और pink she चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।